दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा कमाल की होने वाली है क्योंकि आज डिस्कस करने वाला हूँ munshi premchand का एक बहुत ही ज़्यादा फेमस वर्क Gaban. कमाल का नोवेल है, तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, gaban upanyas की कहानी एक जालपा नाम की बच्ची से शुरू होती है। वो बच्ची बिसाती और दीनदयाल की बेटी है। दीनदयाल जी हमेशा ये सोचते हैं कि बच्ची है, उसको खिलौने नहीं दिलवाते, उसको ज्वेलरी दिलवाते हैं, क्योंकि उनका मानना यह है कि खिलौनों से ज़्यादा उसको ज्वेलरी को टाइम देना चाहिए, क्योंकि आगे चलकर वो एक औरत बनने वाली है और खिलौनों का कोई फ़ायदा नहीं। इसीलिए दीनदयाल जी कभी भी कहीं पर भी बाहर जाते थे तो ज्वेलरी ज़रूर लेके आते थे। तो बचपन से ही जालपा को गहनों से बहुत ही ज़्यादा प्यार होने लगा। उसकी माँ को भी गहनों से बहुत ही ज़्यादा प्यार था। एक भारतीय नारी का पूरा व्यक्तित्व दर्शाया है munshi premchand ने। तो वो आए दिन कुछ ना कुछ दिलाती रहती थी जालपा को। तो जालपा के पास एक नकली चंद्रहार था जो कि उसे बहुत ही ज़्यादा पसंद था। तो एक दिन क्या होता है, जालपा के पिता अपनी पत्नी के लिए एक सचमुच का असली वाला चंद्रहार लेके आ जाते हैं। तो जालपा जब उसको देखती है तो वो हार उसकी आंखों पर चढ़ जाता है। वो जिद करने लगती है कि मुझे भी ऐसा ही चाहिए। उसकी माँ उसको समझाती है कि तुम्हें भी ये हार ज़रूर मिलेगा, लेकिन जब तुम ससुराल जाओगी तो ससुराल जब जाओगी तो वहाँ पे तुम्हें ऐसा हार मिलेगा। जालपा ये सुनकर बहुत ही ज़्यादा खुश होती है और उसको इस बात की भी खुशी होती है कि कम से कम ससुराल कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ से उसे डरना चाहिए। वो एक अच्छी जगह है जहाँ पर उसके अरमान पूरे होंगे, उसकी ख्वाहिशें पूरी होंगी। तो वो खुशी-खुशी उस दिन का इंतज़ार करने लगती है कि कब वो ससुराल जाएगी। धीरे-धीरे जालपा बड़ी होती है। तो जब जालपा बड़ी होती है तो उसकी शादी दयानाथ के बेटे रमानाथ से तय होती है। रमानाथ कोई काम नहीं करता, मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता है। उसके पिता की सैलरी से वो घर तो ठीक से चला लेते हैं, लेकिन उस घर का हर आदमी अनसेटिस्फाई है किसी न किसी तरीके से। फिर भी इतनी परेशानियों के बावजूद दयानाथ जो हैं उन्होंने आज तक एक पैसा रिश्वत नहीं ली। सरकारी नौकर हैं, एकदम से ईमानदार हैं, लेकिन रमानाथ को अपने पिता के ये उसूलबाजी पसंद नहीं आती। वो अपनी सारी ख्वाहिशें, सारे ऐशो आराम पूरे करता है दोस्तों के साथ शेयर करके। कभी किसी का सूट मांग लिया, कभी किसी की घड़ी मांग ली, कभी किसी के साथ घूमने चला गया, कभी किसी का पैसा खर्च करा दिया। मतलब फाइनल वर्ड्स में बोलूँ तो रमानाथ एक केयरलेस पर्सन था। उसकी शादी जालपा से हो जाती है क्योंकि जालपा की फैमिली को रमानाथ पसंद था और दयानाथ की फैमिली को जालपा पसंद थी। शादी में दोनों ही पार्टीज़ जो है बढ़ चढ़ कर खर्च करती हैं। जब जालपा रमानाथ के परिवार में आती है तो रमानाथ उससे बोल नहीं पाता कि वो लोग बहुत ही ज़्यादा मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं और बता नहीं पाता कि जो कुछ भी जो शान शौकत से उन्होंने शादी करी है वो सारा कुछ कर्ज लेकर किया था। यहाँ तक कि जो गहने भी बनवाए हैं शादी के लिए वो भी सब कर्ज से बने थे। और कहता भी किस मुंह से, शादी से पहले ही वह जालपा से अपनी शान शौकत के इतनी डींगे मार चुका था कि अब हिम्मत ही नहीं होती थी उसको सच बताने की। जालपा की शादी में सब कुछ उसे बहुत अच्छा लगा, जो गहने आते हैं वो भी बहुत अच्छे हैं, उसे अपना लाइफ पार्टनर भी बहुत पसंद आता है। लेकिन तब वो बहुत ज़्यादा हताश हो जाती है जब उसे पता चलता है कि उसकी शादी में चंद्रहार नहीं आया। जालपा को इस बात से बहुत ही ज़्यादा बुरा लगता है, क्योंकि उसने अब तक के लाइफ में बस यही सपना देखा था कि उसका खुद का एक असली का चंद्रहार होगा, उसे बहुत पसंद था। दोस्तों, गहने चाहे छोटे हों या बड़े हों, औरतों को लोकप्रिय होते ही हैं। इसीलिए जालपा को भी गहनों का कोई ऐसा लालच तो नहीं था, लेकिन एक ऐसी इच्छा थी चंद्रहार की जो कि उसकी पूरी ना हो सकी। वो अपने पति से इस बात का जिक्र करती है और ये ठान लेती है कि जब तक उसे चंद्रहार नहीं मिलेगा वो कोई और आभूषण पहनेगी नहीं। जिद कर बैठी कि अब तो चंद्रहार चाहिए, नहीं तो तुम देख लो फिर। जालपा के ससुराल वालों को ये बात बहुत बुरी लगती है। उसके ससुर सोचते हैं कि घर की स्थिति को जालपा को अच्छे से बता दिया जाए, लेकिन रमानाथ नई पीढ़ी का युवक था, उसे शर्म आती थी कि वो अपनी पत्नी को कैसे बताए कि मैं तुम्हारे लिए नहीं कर सकता, हमारी कंडीशन है वो इतनी ख़राब है, नहीं बता सकता था वो, उसको शर्म आती थी। बल्कि वो उल्टा बढ़ा चढ़ा कर और कहता था कि इस मकान का किराया इतना जाता है, बच्चों की फ़ीस इतनी जाती है, हम लोग बहुत अच्छे से रहते हैं, हम बहुत अमीर हैं। इसीलिए जालपा को अंदर ही अंदर और ज़्यादा बुरा लगता था कि घर में जब इतनी सुख सुविधाएं हैं, सारा कुछ, सब लोग इतने खुशी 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 रह रहे हैं, इतना पैसा खर्च कर रहे हैं, तो एक मेरा छोटा सा चंद्रहार नहीं बन सकता क्या? मतलब मेरा एक चंद्रहार बन जाएगा तो क्या चला जाएगा इनका। इस बात से उसे और ज़्यादा गुस्सा आती थी और ज़्यादा बुरा लगता था। दूसरी तरफ दयानाथ ने शादी के लिए जिन जिन से उधार ले रखा था वो दयानाथ से पैसे मांगने आने लगे धीरे धीरे, तो बहुत ही ज़्यादा कंडीशन डिफ़िकल्ट हो गई दयानाथ के लिए। तो वो रमानाथ से बोलता है कि जाओ तुम जालपा से उसके गहने ले आओ, तो उसको सारी कंडीशन बता देना और गहने ले आओ, तो उससे मैं कम से कम ये जो डेली के डेली घर पे आके तकादा कर रहे हैं इनका कुछ टाइम के लिए मैं मुंह बंद कर सकता हूँ। रमानाथ का मन तो करता है लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाता। वो चाह कर भी अपनी पत्नी से ये बातें नहीं बता पाता, क्योंकि मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ वो पहले ही इतनी डींगें मार चुका है, अपनी कंडीशन उसकी इतनी हाई फाई बता चुका है कि अब उसको शर्म आ रही है कैसे बताए सच। इस कंडीशन में रमानाथ क्या करता है कि एक दिन गहनों का बक्सा चोरी कर लेता है और चोरी करने के बाद सारे गहने अपने पिता को दे देता है और बोलता है, जाइए सारे गहने बेच दीजिए। इधर दूसरी तरफ घर में शोर था कि भाई कोई चोर चोरी कर ले गया सारे गहने। लेकिन फिर भी जालपा दुखी तो होती है, लेकिन इस बात से थोड़ी सेटिस्फाई हो जाती है कि उसका पति उसके लिए और गहने बनवा देगा, कोई बड़ी बात नहीं है। आखिरकार रमानाथ अपनी पत्नी के लिए नौकरी की तलाश करता है, मतलब पत्नी की इच्छाओं को पूरा करने के लिए, और अपने एक फ्रेंड रमेश से बातचीत करता है इस बारे में। तो रमेश बहुत ही अच्छा इंसान है जो रमानाथ के साथ अक्सर शतरंज खेलता था। रमेश की पत्नी को मरे हुए भी काफ़ी साल बीत गए हैं, लेकिन आज भी वह उसे बहुत प्यार करता है, अकेला रहता है। रमेश बोलता है कि तुम काम तो करो और यहाँ पर ऊपरी कमाई भी, लेकिन हमेशा संयम से रहो, कभी किसी से कर्ज मत लेना, रिश्वत मत लेना, एक अच्छे आदमी की तरह रहो, ज़िंदगी बहुत कुछ देती है। रमानाथ को ऐसा समझा कर वो एक जगह अच्छी सी नौकरी भी दिलवा देता है। रमानाथ बात को समझ जाता है, काम शुरू कर देता है। धीरे धीरे कंडीशन अच्छी होने लगती है, लेकिन रमानाथ आदत से मजबूर था। उसकी आदत खराब थी कि भाई बढ़ चढ़ कर बोलना है। वो अपनी पत्नी को ये तो बताता है कि नौकरी लग गई है, पर असली तनख्वाह से भी बढ़ा चढ़ा कर बताता है। जालपा बहुत खुश होती है कि चलो अब उसके पति की नौकरी लग गई है, अब उसके गहनों को लेकर सारे सपने पूरे होंगे। रमानाथ भी अपनी पत्नी के लिए गहने बनवाना चाहता है, लेकिन उस नौकरी में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। तो एक दिन क्या होता है, उसकी पत्नी मतलब जालपा अपने दोस्तों को चिट्ठी लिखती है और रमानाथ से बोलती है कि डाक खाने में डाल देना। उसे लेकर पहुंचता है रमानाथ, लेकिन उसका मन कहता है कि भाई खोल के देख लेता हूँ क्या है इसके अंदर। चोरी से पढ़ लेता है। वो इसलिए भी देखता है कि कहीं उसने अपने दुखों का जिक्र, अपनी कंडीश खराब कंडीशन का कि वो यहाँ पर कितनी दुखी है, ये सारी बातें तो नहीं उसने लिख के कहीं किसी को भेज रही है। तो ये सोचकर वो चिट्ठी खोल लेता है चोरी से चुपचाप और पढ़ता है और देखता है जालपा लिखती है, पता नहीं कैसे लोग हैं, इतना पैसा होते हुए भी मेरे लिए गहने नहीं बनवाते। मैं हंसती रहती हूँ, बोलती रहती हूँ, लेकिन मन ही मन बहुत दुखी हूँ। ऐसा ही कुछ लिखा था पूरी चिट्ठी में। तो रमानाथ क्या करता है, ये सब पढ़ के उसे बड़ी तकलीफ़ होती है कि भाई मैं कैसा पति हूँ। लेटर को बिना पोस्ट किए ही घर चला आता है। इधर जालपा को भी बहुत ही ज़्यादा बुरा लगता है, अफसोस होता है कि उसको अपने ससुराल की सारी कंडीशन अपने दोस्तों को ऐसे नहीं लिखनी चाहिए थी। तो वो पूछती है रमानाथ से कि क्या आपने चिट्ठी पोस्ट कर दी? रमानाथ कहता है नहीं। जालपा कहती है अच्छा किया नहीं पोस्ट करी, मैंने शायद बहुत कुछ लिख दिया था जो नहीं लिखना चाहिए था। तो रमा बोलता है कोई बात नहीं, जो बुरा होगा तुम उसे ही तो लिखोगी। ये सुनकर जालपा को बहुत ही ज़्यादा शर्मिंदगी होती है और वो रमानाथ से माफ़ी मांगने लगती है। लेकिन रमानाथ को अपनी पत्नी की तकलीफ़ देखी नहीं जाती। फिर वो क्या करता है कि कहीं से उधार लेकर जालपा के लिए गहने बनवा देता है। जालपा बहुत खुश हो जाती है। मनी मन सोचती है इसी तरह से उसका पति उसके सारे सपने पूरे कर देगा। रमा अपनी पत्नी के लिए गहने बनवाता रहता है और धीरे धीरे कर्ज में दबता जाता है। जैसे जैसे टाइम बीत रहा था वो और ज़्यादा गहने बनवा रहा था और और ज़्यादा कर्ज में दबता जा रहा था और और ज़्यादा परेशान होता जा रहा था। और इसी बीच क्या होता है, रमानाथ की परेशानी और बढ़ जाती है। जब जालपा की एक दोस्त रतन वो कंगन बनवाने के लिए रमानाथ को पैसे देती है, पैसे लेकर आ जाता है और ये सारे पैसे कहीं ना कहीं उधार पूरा करने में और अलग-अलग ज़रूरतों में रमानाथ खर्च कर देता है। अब रमानाथ की परेशानी और भी ज़्यादा बढ़ गई। अब रतन डेली रमानाथ से पूछती कि गहने बन गए क्या, कंगन बना दिए क्या, तो वो उसको टाल देता। काफ़ी समय तक टालता रहा। एक टाइम आया रतन उसको चेता के चली जाती है कि कल तक तुम मेरे कंगन दे देना बनवा के, नहीं तो फिर मैं देखती हूँ तुम्हें। बेचारा रमानाथ फंस चुका था, उसके पास अब एक ही रास्ता था। वो एक दिन अपने ऑफिस में Gaban कर देता है। Gaban मतलब झोल मोल। तो यही है शीर्षक, यही है टाइटल Gaban. Gaban कर देता है, पैसे को बैलेंस की हेरफेरी कर देता है। उसे बहुत बुरा लगता है जब वो ऐसा करता है, लेकिन बेचारा परेशानी के चलते ऐसा कर देता है। पैसे लेके आता है और अपनी वाइफ को दे देता है कि ये लो रुपए रतन को दे देना। तो जालपा भी बड़े अगले दिन जब रतन आती है तो उसको बड़ा एटीट्यूड के साथ बोलती है कि ये लो, तुम मेरे पति से ऐसी बात कर रही थी ना, ये लो अपने पैसे और जाओ। तो जब पैसे देखती है रतन तो उसको भी थोड़ा शर्मिंदगी सी लगती है कि मैंने शायद कुछ गलत कह दिया, तो वो उस माफ़ी मांगती है। लेकिन जालपा बोलती है कि नहीं नहीं, अभी अपने पैसे रखो, आप आगे से ऐसा कुछ मत करना। ठीक इधर ऑफिस में जो उस रमानाथ ने Gaban किया था उससे उसे बहुत ही ज़्यादा शर्मिंदगी होती है। वो क्या करता है, अपने दोस्त को बताता है कि भाई ये ऐसे ऐसे मैंने कर दिया, ये ये हो गया मुझसे, ये गलती हो गई, अब मैं क्या करूँ। तो वो दोस्त बोलता है कि भाई देख, मैं इसमें कुछ नहीं कर सकता, तुझे कल तक मालिक को हिसाब देना होगा, सरकारी आदमी है, सरकारी काम है, वो लोग तुझे ऐसे तो छोड़ेंगे नहीं, उनका पैसा देना ही पड़ेगा, वही खाता जब बनेगा तू पकड़ा जाएगा, मैं इसमें तेरी कोई हेल्प नहीं कर सकता। अब रमानाथ के पास कोई चारा नहीं था। वो उसे इतनी ज़्यादा शर्मिंदगी होती है और इस बात का डर भी होता है कि वो पकड़ा जाएगा तब क्या होगा। तो वो अपनी शादी से पहले से लेकर जो भी जालपा के साथ उसने झूठ बोला था, जो भी कुछ था, और इधर ऑफिस के Gaban तक, वो सारी कहानी सच सच एक चिट्ठी में लिखता है और जालपा को देने की ठान लेता है। अब चिट्ठी लिख तो देता है, लेकिन हिम्मत नहीं होती जालपा को देने की। चिट्ठी को चुपचाप रख कर चला आता है और बहुत दूर कलकत्ता की ओर निकल आता है। इधर जब जालपा चिट्ठी पढ़ती है तो वो बहुत परेशान हो जाती है। जब उसे सारे हालात समझ आते हैं तो उसे बहुत बुरा लगता है। तो वो अपने सारे गहने बेचकर ऑफिस का सारा कुछ जो रमानाथ ने Gaban किया था वो सारा कुछ चुकता कर देती है, सारा कर्जा चुकता कर देती है रमानाथ का, और दिन रात रमानाथ को ढूंढने की कोशिश में लग जाती है। दूसरी तरफ रमानाथ को एक बुजुर्ग मिल जाते हैं ट्रेन में, जिनका नाम देवीदीन होता है। देवीदीन रमा को अपने घर ले जाते हैं, जहाँ पर उसे बेटे की तरह रखने लगते हैं। रमानाथ भी वहाँ चाय की दुकान खोल लेता है और अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाने लगता है, लेकिन उसे जालपा की बहुत याद आती है। उधर जालपा उसे दिन रात ढूंढा करती है। रमानाथ की ज़िंदगी ठीक तरीके से चलने लगती है धीरे धीरे, लेकिन जालपा के साथ दोबारा नए जीवन को बिताने की कोशिश करता है। वो सोचता है उसके पास जाएगा, माफ़ी मांगेगा और ज़िंदगी को आगे बढ़ाएगा, पर कैसे जाए। उसे इस बात का डर था कि अब तक तो सब कुछ हो चुका होगा, पुलिस रिपोर्ट विपोर्ट सब कुछ हो चुकी होगी ऑफिस की तरफ से, और पुलिस मुझे चारों तरफ ढूंढ ही रही होगी, तो मैं जाऊंगा और पकड़ा जाऊंगा। क्योंकि डरा होता है, पुलिस से भाग रहा था। एक दिन वो पुलिस के शक के घेरे में आ जाता है बेमतलब में। वो बेमतलब से पुलिस से डर जाता है, वहाँ से भागने लगता है। तो पुलिस वाले उसको सोचते हैं कि इसने कुछ ना कुछ तो किया है। वो घबराकर पुलिस को अपनी सारी आप बीती बताता है कि क्या क्या उसके साथ हुआ। तो रमानाथ की बात को कंफर्म करने के लिए पुलिस वाले सारी छानबीन करते हैं, तो उन्हें पता चलता है कि रमानाथ निर्दोष है। उसका जो उसने पैसे का हेरफेर किया था, Gaban किया था, वो सारा कुछ चुकाया जा चुका है, वो अब बिल्कुल निर्दोष है। लेकिन पुलिस को एक ऐसे आदमी की तलाश थी जो कि डकैती में उनका गवाह बन सके, जिनको फांसी पर चढ़ना था उनके खिलाफ गवाही दे सके। तो पुलिस को रमानाथ में वो शख्स दिखाई देता है जिसे आसानी से फंसाया जा सकता है। वो उसको नहीं बताता, पुलिस वाला उसको नहीं बताता कि वो निर्दोष है, लेकिन वो ये बोलता है कि देख एक काम कर, तू हमारा ऐसा ऐसा काम कर दे, तुझे गवाही देनी है ऐसे ऐसे, और तेरा जो पिछला केस चल रहा है वो मैं तेरा सारा कुछ रफा दफा करवा दूंगा। जबकि पिछला केस ख़त्म हो चुका है, लेकिन पुलिस वाला उसको झूठ बोलता है। बेचारा रमानाथ मानने के अलावा उसके पास कोई और चारा भी नहीं था। रमानाथ मान जाता है, पुलिस के जाल में फंस जाता है, सरकारी गवाह बन जाता है। उनके कहे जाने के अनुसार लोगों के खिलाफ गवाही दे देता है, जिनमें से एक को फांसी की सज़ा हो जाती है। जालपा उसे ढूंढते ढूंढते कलकत्ता पहुंच जाती है और देवी दीन के घर रहने लगती है। जालपा को जब पता लगता है कि उसने झूठी गवाही देकर किसी निर्दोष को फंसाया है तो उसे बड़ा बुरा लगता है। अब उसे रमानाथ की आदतें बहुत बुरी लगने लगती है। उसका प्रायश्चित करना चाहती है। वो उस फांसी पर चढ़ने वाले व्यक्ति के घर जाती है, सेवा करती है और अपने पति के पाप का प्रायश्चित करती है। रमानाथ को बहलाने फुसलाने के लिए पुलिस जोरा नाम की एक डांसर को रमानाथ के पास भेजती है, लेकिन जब जोरा उसे देखती है कि बेचारा ये आदमी तो पहले से ही फंसा हुआ है, इसको पुलिस ने फंसा रखा है, उसको ऐसा लगता है कि बेचारा बड़ा सिंपल सा आदमी है, बड़ा अच्छा आदमी है, सच्चा आदमी है, बेमतलब में फंसा है, तो वो उसकी मदद करती है और जालपा और रमानाथ को मिला देती है, उनकी लाइफ को सेटल करती है। सारा कुछ सेटल हो जाता है, सब कुछ सही हो जाता है, पुलिस के चंगुल से बाहर आ जाता है रमानाथ और अब सारे लोग एक साथ एक खुशहाल परिवार के रूप में रहने लगते हैं।